सुप्रीम कोर्ट में एक आई ए सेबी ने फाइल की थी, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन के लिए छह महीने की समय सीमा बढ़ाने की मांग की थी और ये मैटर लगा हुआ था। चूंकि हम पिटिशनर की तरफ से और हमने इसको अपोज किया और अपोजिशन करते समय हमने मुख्य बातें सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी कि सेबी इन चीजों की दो हज़ार सोलह से और दो हज़ार बीस से इन्वेस्टिगेशन कर रही है दो कंप्लेंट का, और इस कंप्लेंट में यही चार पांच कंपनी जिनका एफ पी आई जिनका इन्वेस्टमेंट अडानी कंपनी में गैरकानूनी तरीके से हुआ है उसकी जांच सेबी कर रही है और सेबी ने योस्को से ये इन्फॉर्मेशन मांगी हुई है, तो सेबी के पास तो सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है और अगर नहीं भी है तो वो बाकी मौजूद इन्फॉर्मेशन मंगा सकती है, क्योंकि सेक्शन ग्यारह SEBI act, section बारह सेबी एक्ट इनको सारी पावर्स देता है जिसके हिसाब से वो अपनी किसी भी इन्वेस्टिगेशन की जांच रिपोर्ट मंगा सकते हैं और किसी भी फॉरेन कंपनी को पी एम एल ए एक्ट के सेक्शन ग्यारह में कोई एग्जम्पशन नहीं है कि वो ना फाइल करें, इसलिए ये मंगा सकते हैं और किसी भी कोई भी कंपनी जो फॉरेन कंपनी है इंडिया में इन्वेस्टमेंट करती है वो बाध्य है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इन सब चीजों को सुना और सुनने के बाद उन्होंने इन सब चीजों के बाद उन्होंने बोला कि ठीक है भाई, कुछ समय इनको चाहिए, तो चौदह अगस्त तक का भी समय दिया है और चौदह अगस्त को उनको अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी है। ब्लैंकेट एक्सटेंशन नहीं है, आप रिपोर्ट सबमिट करिए, अगर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को लगेगा कि आपको कुछ और समय की जरूरत है सुप्रीम कोर्ट समय दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता, जहां तक ये है। और जो एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट है उसके लिए अगली डेट दस जुलाई है। दस जुलाई को कोर्ट उसके ऊपर उसके बारे में चर्चा करेगा, रिपोर्ट में क्या है क्या नहीं है, और वो डेट उसके लिए लगी हुई है। अभी।
Audio Jungle.